Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hope you all are doing great. तो आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है forever52 का मल्टीटास्कर पैलेट और इस पैलेट पे मुझे रिक्वेस्ट आई थी कि आप इस पे वीडियो बनाओ कि ये पैलेट वर्थ it है कि नहीं और हम ले सकते हैं या नहीं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस पे आपके लिए एक डिटेल वीडियो बनाऊँ। वीडियो के एंड में बने रहिएगा, वीडियो के एंड में आपको पता चलेगा ये पैलेट वर्थ it है कि नहीं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Now let's start this video. तो स्टार्ट करते हैं हम इसकी पैकेजिंग से। तो ये कुछ इस टाइप की है, आपको ट्रांसपेरेंट यहाँ पे ग्लास मिल जाएगा, इसमें आपको सारे आपके शेड आपको दिख रहे होंगे। Then यहाँ पे लिखा है multitasker lip palette day life forever52 professional, और ये पैलेट है प्रोफेशनल यूज़ के लिए, बट अगर आप पर्सनली भी यूज़ करना चाह रहे हैं तो आप इस पैलेट को ले सकते हैं क्योंकि बहुत सारे कलर्स हैं जो काफ़ी सारे लोगों पर चल सकते हैं। और बैक पे अगर हम आ जाए तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि इसमें है टोटल 18 क्रीमी शेड्स। तो 18 क्रीमी शेड्स है वो सारे हमारे इंडियन स्किन टोन के अकॉर्डिंगली है। और यहाँ पे लिखा हुआ है ये पैलेट नंबर 1 है 01, ठीक है। और इसका I think आता है 02 भी, बट मैंने उसको देखा भी नहीं। मेरे पास मुझे पहले यही लेना था क्योंकि काफ़ी लोगों के पास ये पैलेट था तो मैंने भी इसे लिया। एंड ऑलमोस्ट 1 ईयर हो चुका है मैं इसे यूज़ कर चुकी हूँ। और मैं मोस्टली इसे ब्राइड ब्राइड्स पे ज़्यादा यूज़ करती हूँ, जब ब्राइडल मेकअप, हल्दी मेकअप ये सब होते हैं तब। और इसमें काफ़ी सारे शेड्स हैं तो लोगों को समझ भी आ जाते हैं। और ओपन करते हैं आपको इस तरीके से मिल जाएगा। इसमें एक मैग्नेटिक टच दिया गया है जिससे आपका लिप पैलेट अपने आप बंद हो जाएगा। सो ओपन करते हैं हमें यहाँ पे मिल जाता है इसका ये लिप ब्रश। ये ब्रश काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आपको एक्स्ट्रा कोई ब्रश लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही प्रिसाइज है इसका ये टिप, आप इससे आराम से अपना lip out lip and filling दोनों चीज़ें कर सकते हो। तो ये लिप ब्रश भी काफ़ी कमाल का है। सो यहाँ पे हम शेड्स की बात कर लेते हैं तो इसमें शेड्स दिए गए हैं 18। अब नीचे की जो रो रो आपको दिख रही है ना, ये सारे हमारे हैं ऐसे कलर्स जिनको हम मिक्स एंड मैच करके बना सकते हैं। जैसे कि वाइट से भी हम बना सकते हैं, ब्लैक से भी हम बना सकते हैं। तो ओवरऑल ये सारे कलर्स हैं। एनीवे, सो अभी हम आ जाते हैं इन सब कलर्स पे। तो ऐसे जो कलर्स आपको दिख रहे हैं ना, ये आजकल हम गर्ल्स के ऊपर ज़्यादा सूट करते हैं। गर्ल्स को वैसे भी न्यूड लिपस्टिक ज़्यादा पसंद आती है और ये कलर्स इतने अच्छे हैं ना, जब मैं अपने लिप्स पे अप्लाई करती हूँ तो बहुत अच्छे से वो पॉपअप होते हैं। अभी मैं आपको एक दो लिप कलर्स अप्लाई करके भी दिखाऊंगी। सो, यहाँ पे आ जाते हैं कुछ red, pink and dark pink, इस टाइप के कलर्स जो डार्क स्किन टोन पे भी चल जाएगा। एंड फिर उसके बाद हमारे ये जो न्यूड्स हैं जो हमारे फेयर स्किन टोन पे तो इस तरीके से बहुत सारे कलर्स है, एक तरीके से बहुत सारे स्किन टोन पे अगर आप काम कर रहे हो तो आपके लिए ये वर्सेटाइल पैलेट है, आप इसे ले सकते हो। मैं स्टार्ट करती हूँ इससे, ठीक है। मेरा फेवरेट जिससे मैं आउटलाइनिंग करती हूँ ना, वो मेरा फेवरेट है ये शेड। इस शेड से काफ़ी अच्छी आपको प्लम्पी लिप लग रही है और देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव सा लगता है। मैं आपको अभी इसे यूज़ करके दिखा। ओके, तो मैं अप्लाई कर रही हूँ इसको अपनी आउटलिप पे। आउटलाइनिंग के लिए तो आप brown, dark brown colour use करो। ये अप्लाई हो गया हमारे आउटलिप पे और अब मैं फिल कर दूँगी इस लाइट कलर से। और इतना ज़्यादा क्रीमी है ना इसका टेक्सचर, और आप जब लगाओगे तो लाइक ये हटती भी नहीं है बहुत जल्दी। So after applying this lip combo मेरा लिप कुछ इस टाइप का दिख रहा है, लाइक कुछ ऐसा दिख रहा है मेरा लिप। और ये कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है, मैं इसे ज़्यादा मिक्स करती हूँ, या तो मैं इसको और इसको मिक्स करके लगा लेती हूँ। आपके क्लाइंट्स को समटाइम डार्क लिपस्टिक चाहिए तो आप यहाँ पे ये डार्क कलर यूज़ करके कोई भी शेड बना लेना, तब ये लग सकती है। या अगर लाइट चाहिए तो आप वाइट का यूज़ कर सकते हो। इसको ऐसे लिया, इस तरीके से लगा दिया, तो ये इस तरीके से मिक्स एंड मैच हो जाती है कलर। बहुत ज़्यादा मतलब क्रीमी शेड से, और इसको लगा के अगर कुछ खा पी रहे हो आप तब भी ये इतनी आसानी से नहीं हटता है, लाइक बहुत टाइम लगता है उसके बाद जाके ये हटता है। तो इस पैलेट की ये सारी काफ़ी ख़ास बातें हैं। मैं आपको कुछ और शेड्स भी लगा के दिखा रही हूँ जिससे आपको पता चल सके कि सारे शेड कितने अच्छे हैं। अब मैं अप्लाई करूँगी पिंक शेड को। सो मैं इस पिंक शेड को लेके अपना आउटलिप करूँगी। तो आउटलाइनिंग मैंने की है पिंक कलर से और अब मैं इसमें फिल करूँगी ये लाइट शेड। तो कुछ ऐसा है इसका शेड, बहुत ही प्यारा सा पिंक कलर। और इसमें काफ़ी सारे ऐसे भी कलर्स हैं, लाइक ये हमारा हो गया ऑरेंज, जिसको हम मिक्स एंड मैच करके बनाएंगे। सो मिक्स एंड मैच करने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ स्पैचुला और हम बनाएंगे ब्राउन से, ठीक है। साथ मैं इसमें मिक्स करूँगी वाइट। ये बन गया हमारा अलग एक कलर। तो इस तरीके से आप बहुत सारे कलर्स कस्टमाइज़ कर सकते हो खुद से और फिर उसके बाद आप इसे लगा सकते हो। मैं लगा के दिखाती हूँ इसे। ये इस वाले लिप शेड से थोड़ा सा हल्का कलर बना है।
ऐसे तो मार्केट में काफ़ी सारे इस टाइप के पैलेट्स अवेलेबल हैं और मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप क्वालिटी के साइड जाओ। इसकी क्वालिटी इतनी अमेजिंग है ना कि आपको एक बार शिकायत नहीं मिलेगी, इतना अमेजिंग है ये palette. So according to the price ये पैलेट बेस्ट है फॉर मेकअप आर्टिस्ट और अगर आप ब्राइडल मेकअप ज़्यादातर करते हो तब। और पर्सनली भी मैं ऐसे सजेस्ट करती हूँ कि आपको अगर लेना है कोई अच्छा पैलेट तो आप इस पैलेट में इन्वेस्ट कर सकते हो। इसका प्राइस था जस्ट ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ और ट्वेंटी सिक्स में आपको इतने सारे कलर्स मिलते हैं। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है जब नायका की सेल आती है, तब नायका पे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट चलता है, तो, तो आप इसको ऑर्डर कर सकते हो नायका से। नायका को I guess आपको इक्कीस सौ समथिंग में मिल जाएगा, मुझे तो ऐसे ही मिला था ये और मैंने इसे नायका से लिया था। Alright guys, so that is it for the video. अगर इस पैलेट से रिलेटेड आपकी कोई कन्फ्यूजन है तो आप नीचे comment कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर कर दूँगी। एंड जाते जाते मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अब मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.